हिमाचल प्रदेश के कांगरा जिले में बसा है चामुन्डा देवी मंदिर हिमाचल प्रदेश भगवानशिक की तपो भूमी और माता शक्ति का जनम स्थल रहा है चामुन्डा देवी मंदिर शक्ति के 51 पीठो में से एक है कहा जाता है कि माता सती के चरण इस्थान पर गिरे थे ये मंदिर दो मंदिला है और इस मंदिर के गर्प्रिह में स्थित है माता चामुंडा की भव्यों मूर्ती ये चामुंडा देवी का नया मंदिर है पूराना मंदिर उंची पहाड़ियों की चूटी पर स्थित है जिसे हिमानी चामुंडा कहा जाता है इस मंदिर तक जाने के लिए ज्यादतर पैदल जाना होता है जिसके कारण कई श्रधालो यहां तक नहीं पहुँच पाते माना जाता है कि चासों वर्ष पहले कांग्रा के राजा और पुजारी ने माता चामुंडा से प्रातना की कि वो किसी ऐसे स्थान पर निवास करे जहां पर शधालो असानी से जा सके कथा के अनुसार माता ने उनकी प्रातना स्विकार कर ली कहा जाता है कि माता ने राजा के सपने में आकर कहा कि उनकी स्थान पर मंदिर बनाना है और यहोबी कहा कि उस स्थान पर उन्हें एक माता की मुट्टी मिलेगी जिसकी उन्हें वहां स्थापना करनी होगी और मंदिर के अंदर वही प्रतिमा स्थापित की जाएगी और उसकी पूजा की जाएगी माता काली ने चंड और मुन्नाम के दो राक्षसों का वद किया था जब वह उनके कटे हुए सिर्क को लेकर माता भगवती के पास की माता भगवती ने प्रसन होकर उनी कहा आज से तुम चामुन्डा माता कहला ओगी मंदिर के नीचे वाली मंदिर में शिव का एक चोटा सा मंदिर है और इसकी आगे एक सुन्दर तालाब है